आज के BayLagam में बात करूँगी कुछ कमेंट्स की जो कि मुझे पिछले वीडियो पर मिले हैं। पिछले वीडियो में जिसमें मैंने कहा कि मुमताज़ कादरी को फांसी की सज़ा की अपील नामंजूर होने पर मैं पाकिस्तानी कौम को मुबारकबाद देती हूँ, उस पर कई तरह के कमेंट्स मिले। एक भाई साहब ने उस पर कहा कि मैंने देखा है कि आपके वीडियो के नीचे लोग लिख रहे हैं कि ये बहुत बड़ी गश्ती है। सिर्फ इस बात पे कि आपने ये कहा कि अच्छा हुआ मुमताज़ कादरी को फांसी की सज़ा मिली है, लोगों को इस तरह की बात नहीं कहनी चाहिए। ये बहुत ही अच्छा पॉइंट आप भाई साहब लेकर आए हैं। बात यह है कि पाकिस्तानी कल्चर इस तरह का है कि जब भी मर्दों ने एक मर्द एक औरत से बहस करता है, चाहे वो कौमी असम्बली में हो, चाहे वो आ, सारे मर्द नहीं, आपने देखा होगा कि बहुत सारे मर्दों ने वैसे जो मेरे वीडियो के नीचे कमेंट किए हैं उसमें बहुत सारे लोगों ने ये भी कहा है कि जहन्नुमी है, मरदूद है, मुर्तद है या गुस्ताख रसूल है, इस तरह की बातें की हैं जो कि टॉपिक से रिलेटेड हैं। ये उनका उनकी राय है मेरे बारे में, लेकिन चलो टॉपिक से रिलेटेड है। लेकिन जो लोग इस बात को इस तरफ ले गए कि गश्ती है या ये इस तरह की बातें जिन्होंने की हैं, वो आपको वो पाकिस्तानी टिपिकल मेंटालिटी के लोग हैं जो कि आपने देखा होगा कि कौमी असम्बली में बैठे हों, किसी बिल पे बात हो रही हो, औरत से बहस शुरू हो जाए, टीवी पे बैठे हों, साथ कोई पॉलिटिशियन बैठी है, आम, बात शुरू हो जाए, बजाय इसके कि उस टॉपिक पे बात करें, वो कहते हैं हमें पता है आप क्या करती हैं, हमें पता है आपकी किससे यारी है, हमें पता है किसकी बेटी घर से भागी थी। ये वो लोग हैं, इनका कल्चर ये है, एक दूसरे से लड़ाई होगी, माँ बहन की गाली देंगे, ये टॉपिक पे बात नहीं करते। ये इनका ये होता है कि जिनसी हमला औरत पे किया जाए। और इनकी ये भी मेंटालिटी है कि जब आप एक औरत को गाली देंगे, जिनसी गाली देंगे, तो इसमें औरत की बेइज्जती है। इनको इतनी अकल नहीं है कि जो बात इनके मुंह से निकलती है उससे इनकी बेइज्जती होती है। भाई आपके मुझे गश्ती कहने से या तवाइफ़ कहने से मैंने बंद तो नहीं जाना, मैं तो अमेरिका में डॉक्टर हूँ, मैंने तो वही रहना है। आपके गाली देने से मेरी क्यों बेइज्जती होगी? आपका क्या ख्याल है कि जो ये जिस लड़के ने गाली लिखी है, एक लड़के ने लिखा है ओ ये बहुत बड़ी गश्ती है, अब आप तुम्हारा क्या ख्याल है कि भाई मेरे, जब मैंने तुम्हारा कमेंट देखा, मैंने तुम्हारा फेसबुक का पेज देखा, तुम्हारी कोई बड़ी इज्जत बनी मेरी नज़र में? मतलब क्या ये जो तुम्हारा ये पेज let's say कि और जिस जिसने देखा, क्या इस लड़के में और एक डिसेंट लड़के में कि जिसकी तरबियत अच्छी हुई है, या कोई ऐसा ऐसा लड़का कि जो ऐसी बात नहीं करता, जैसा मेरा भाई है या मेरा शौहर है, कभी तसव्वुर ही नहीं कर सकते वो किसी औरत के बारे में। ये वो मर्द हैं, मेरा भाई और शौहर या दूसरे जो डिसेंट लड़के हैं, वो ऐसे मर्द हैं कि जो किसी तवाइफ़ को भी ऐसे ना कहें। तो क्या एक ऐसे लड़के में जिस तरह की ज़ुबान इस्तेमाल करता है या डिसेंट लड़कों में कोई फ़र्क नहीं? ऑफ कोर्स डिफरेंस है। क्या ये बात नहीं है कि वो क्या इन लोगों को सोसाइटी एक जैसा समझती है? नहीं समझती। मतलब आप ये देखें कि लड़कों की भी इज्जत होती है, मर्दों की भी इज्जत होती है। ऐसे मर्द के जो औरतों के बारे में इस तरह के फ़िक्रे कसते हैं और ऐसे मर्द के जो डिसेंट तरीके से ऐसी बात नहीं करते औरतों के बारे में, उनमें फ़र्क है। ऐसी बात नहीं है कि मर्दों की इज्जत नहीं है। जो मर्द ऐसी गाली गलोच देते हैं या ऐसी बातें करते हैं उनकी इज्जत चली जाती है। अब इस भाई का कमेंट जहाँ जहाँ जो भी कोई कमेंट देता है वो उसके सारे फ्रेंड्स देख सकते हैं। आपका क्या ख्याल है कि जो इसकी कज़न्स होंगी, इसकी माएँ बहनें होंगी, उन्होंने देखा होगा तो उनको अच्छा लगता है ये लड़के बहुत शाइनिंग एग्जाम्पल है उनके लिए। तो ये ये समझना कि अगर गाली दे के औरत की बेइज्जती आपने की है तो ये आपकी बहुत बड़ी भूल है। होता होगा किसी ज़माने में, किसी गाँव में या इस तरह के आपने किसी औरत को, फ़र्ज़ करें लेडी डॉक्टर को, I mean आपकी गश्ती कहने से कोई गश्ती तो नहीं मचाती, एक गश्ती है कह दिया तो इसका मतलब है कि इस औरत की बेइज्जती हो गई। ऐसे नहीं होता, इतने आराम से लोगों की बेइज्जती आप नहीं कर सकते, आप खुद अपनी बेइज्जती करते हैं। जल्द जितनी जल्दी आप लोग इस बात को समझ जाएँ उतना ही आप लोगों के लिए बेहतर है। और दूसरी एक और बात एक भाई ने बड़ी अच्छी की कि भाई किसी आ, ये जो सोसाइटी ने एक बनाया हुआ है कि जब किसी की बेइज्जती करनी हो उसको तवाइफ़ कह देना या उसको गश्ती कह देना, तवाइफ़ें जो हैं वो असल में कातिलों से बेहतर हैं। तवाइफ़ किसी को नुकसान नहीं पहुंचाती, किसी से झूठ नहीं बोलती, किसी से धोखा नहीं करती। जो बाकी मुआशरे के कातिल हैं, मुमताज़ कादरी जैसे, या फ्रॉडी फ्रॉड हैं, या वही लोग हैं इस तरह के जो बिला वजह एक दूसरे को गालियाँ देते हैं या इस तरह के अल्फाज देते हैं, उनसे तो हज़ार दर्जे बेहतर है एक मुआशरे का जिनको तवाइफ़ों को जिनको बुरा समझा जाता है वो उससे तो हज़ार दर्जे बेहतर हैं। तो ये अपने जहन में ये जो लो लाइफ और थर्ड क्लास किस्म के लोगों ने ये बनाया हुआ है कि वो कोई बड़े अच्छे लगते हैं इस तरह की बातें करके, वो अच्छे नहीं लगते, लेकिन वो वही बात है कि वो बेचारे मेंटली ग्रो नहीं किए। ये वो एक तबका है हमारे मुआशरे का कि जिनको जितना पता है वो फिर उसके मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि वो अच्छे लगते हैं या इसका उनको कोई फ़ायदा है, but this is who they are.